अब आपका स्वागत है आज हम आपको दो कलर के पाना जी की ड्रेस बता रहे हैं गोल्डन और ग्रीन देखिए दोनों बड़े प्यारे कलर हैं आप हमारे देखिए जब तक स्टार्ट करते हैं तब तक आप हमारे चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और बैल आइक जाए जाए शेयर करते जाए अगर कर दिया है तो आपके बहुत थैंक्स नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर देजिए और आप हमें ऐसे ही प्यार देते जाए चली स्टार्ट करते हैं यह दिखिए हमने गोल्डन कलर से 20 चैन डाल दी है बीस चैन डाले है अब यहां स दबल क्रोश अब में हम एक एक द छोड़नी है सब में हम एक एक डबल क्रोश बनाएंगे लिह में न थिंद्धरय भी आप को कि वीडियो में बता चुकり है कि तोंि यहां बता रहे हैं तांकि जिन्हों ने पहले हमारी वीडियो नहीं देखी है वो यह देख रहे हैं तो देख ले और प्ली सब्सक्राइब जिरूर करिये और पूरी मीडियो देखिए यहां पे भी हम यहां पर सब में हम एक-एक डबल क्रोशे डालें जो है साइस के हिसाब से कम ज्यादा हम कर लेते हैं जैसे दिखी छोटा है तो अभी हमने शुबह में एकदम छोटे का भी बनाया था छोटे काना जी का तो हमें 15 चेन डाली थी बड़े का ब्राया सत्रह लाली और उनके उपर भी आपकर डीपेंड करता है कि आपके उन मोटी है जा पतली है अगर मोटी है तर भी चेन कम चाहिता है बढरीक है साइड और बढा fakult हम उसमने लेने पड़ेंगी जादाए कि परेंगे सब्सक्राइब करें देफिक इंड़े इसलिए नवे हिसाफ भी आपको चैन को कम ज्यादा करना पड़ता है इस बात का अब जूब ध्यान रखिए कि आपको उन्हें मूटी है जब पत्री है यह दिखिए हमारा कम्प्रीट हो अभी हम एक दो तीन डालेंगे और सब में हम यहां से हम सब में डबल डबल क्रोश्य डालेंगे पहला हमने चेहन ले दिया उसके बाद अगले वे हमने सब म हम डबल डबल क्रोश्य डालेंगे आपको यहां तक कंप्लीट करके बताते हैं कि समय हमने एक एक चेन में दो डबल क्रोश्य हमने डाल दिया है अब हम लास्ट में सिंगल डाला फर्स में हम सिंगल डालते हैं और लास्ट में सिंगल डाला अब हम फिर से तेन चेन बनाएं यहां हम पहले बाले में डबल क्रोश्य बनाएंगे एक डबल क्रोश्य और उसी में हम दो डबल एक और डबल क्रोश्य बनाएं उसके बाद एक चेन लेंगे और एक चेन छोड़कर उसमें हम यह देखिए फिर एक चेन छोड़ेंगे फिर एक छोड़कर चेन अगली चेन में में हम एक-एक सिंगल डबल क्रोशिय बनाएंगे इस तरह यह हम थोड़ा सा डिजाइन डालेंगे एक थोड़ी अब हम दूसरा बनाया इसी तरह हम अपने यह लाइन जो है कम्प्रीट करेंगे एक छोड़ा और सब में हम ऐसे ही बनाएंगे कान्या जी की जो ड्रेस है उसमें थोड़ा सा डिजाइन डाला जाएंगे एक छोड़ी एक चेन बनाएं एक चेन छोड़ी और दूसरे में आपर से बनाएंगे यह दिखिए फिर एक chain बनाएंगे और दूसरे में रिवम опас focuses on इसीतर है व्याद की करेंगे। जिँलगें थे अब स्टेट केंदे के हम अधे 74 इसल डार dipping डाले disgust और में दूसरे मैं यहां पर हमारा श्की स्ट केनि मैंने समय को इसिद डाला है यहां करनी कि में अनन फुल्काशिर के हम 2 टक्रशा बनाए और दूसरा डबधर बनाएगे और और लिएफी चेशंगे और लास्ट वाले में हम anytime क क्रोशा बनाएं डिके हमने समय क ile सेशन ऐख दर्वल-पर बनाएं लेकिन फर्सट में दो बनाएं और लास्ट वाले मामने शोल्डर बनाएंगे देखिए अभी हम पहले सारे चेन गिनेंगे कि हमारे पास कितनी चेन है उसके हिसाब से हम करेंगे हमारे पास 37 चेन है 37 को हम अभी डिवाइड करेंगे साथ साथ हम देखिए पहले तीन चेन करेंगे एक दो और यह तीन अभी हम साथ यहां डबल क्रोश्या यहां एक साथ में बनाएंगे एक फिर इसके अंदर करेंगे दो यहां करेंगे तेन इसके वारण बापर यहां करेंगे चार पांच छे यह हमने साथ अपना डवल क्रोश्या बना लिया अब हम यहाँ पे साथ छोड़ेंगे दिखेंगे एक दिखेंगा एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ में में हम डालेंगे अब हम सोला बनाएंगे एक दू तेन चार पांच छे साथ आठ देखेंगे भी हम सोल्डर बनाएंगे इनका हमने एक चेंड डाली उसमें बाद अब भी हम यहाँ पे देखेंगे अब हम एक एक के अंदर अब हम एक एक के अंदर दू तीन चार पांच हमने छे सिंगल सिंगल में डबल क्रोशय बना लिया एक एक चेंड अब हम यहाँ साथ चेंड छोड़ेंगे एक एक दो तीन चार पांच छे और आठ में वाली जो हमारी चेंड है उसमें हम यहाँ पे डबल क्रोशय बनाएंगे एक अब हम सब में फिर से एक दो तीन चार पांच छे साथ पांच साथ आठ आठ नो दस ग्यारा ग्यारा हमने यहाँ डाल दीए डबल क्रोशय डाल दीए है यह दिखिए अब हम फिर से साथ चेंड छोड़ेंगे एक दो तीन चार पांच यहाँ बारा डाल देगे क्योंकि हमारी पास प्लेस है यह दिखिए अभी हम यहाँ एक दो तीन चार पांच छे साथ डालके आठ में में हम अभी यहाँ पे डबल क्रोशय डालेंगे एक दो तीन इसे में एक और डाल देंगे दो दो चार पांच एक हम चेन के उपड़ा डालेंगे देखिए छे यह हमारा देखिए हमारी यह जो पानाजी की जो पर का ट्रेस्टर वह तैयार होगा यह दिखिए यह हमारे तोली उनकी तैयार होगा अब हम यहां पर दिखिएगा वापस से यहां जाएंगेroneरा दो चेन डालेंगे तीन नहीं दालेंगे, दो चेन डालेंगे दीखिए एक और एक दो अब हम यहां सब में ffenने आप डबर क्रूश्या बनाएगे एक भी हमको चेन ने छोड़नी है सब पूरे जितने हमारे पास चेन है सब में हमको हाफ डबल क्रोश्या बनाना है सब में हम हाफ डबल क्रोश्या बनाके यह लाइन कम्प्लीट करेंगे हमारे लाइन कम्प्लीट होने को आई यहां पर हमने पूरी रो में हमको हाफ डबल क्रोश्या बनाना है इसी में भी हमको सिंगल डबल क्रोश्या नहीं बनाना है यह रो पूरी हमारी हाफ डबल क्रोश्या में जाएगी यह देखे हमने पूरी में हाफ डबल क्रोश्या बना लिया है इस तरह हमारी जो कान्ना जी की ड्रेस की जो चोली है वो complete हो गई है लास्ट में यह चेन आई हम चेन में भी गालें फिर एक दो तीन जालेंगे यह दिखिए यह हमारे कानलाजी की जो चोली है दिखिए सुनदर सी यह दिखिए चोली जो है हमारी तैयार हो गई है आप इसको आगे रखें जा उसको आगे रखें यह आपके ऊक्ष्ण है कि आपको दागा मंदर करेंगे कि यह हम कहां पर हमको यह दिखिए को कहां पर इनको रखना है आगे रखना है जा पीछे रखना है इस तरह हमने चोली बना ली चलिए भी हम यहां से दूसरा दागा यहां से भी हमने धागे को काट दिया है यह हमारी कानेजी की चोली जो है तेयार होगी है अब हम गरीन कलर लगाएंगे यह दिखिए यह हमने जूसा गरीन कलर लिया है यहां पर हम पहले एक गाठ लगाएंगे अब हम यहां पर हमने यहां से भी हम है इसको लगाएंगे हम यहां से पहले इंट को यहां से स्टार्ट करेंगे यह दिखिया है हम यह वाला जो हमारी चेन है फस्ट वाली चेन है हम वहां पर क्रोश्य निकालेंगे के और यहां पर जो हमारी लास्टट वाली चेन है यह से फिर्सट वाली है उसको हम यहां सी चेन से इनको की जैन करदेगे करेंगे और एक यहां चेंद करदेगे यह जो हमारी ढग्य है इनको हम अंदर की तरफ यह के बनाइंगे अब हम यह देखें ।ब में हम एक एक में हम एक एक दोल डॉब लोखोचों वनाइगे लिखिए यहां से स्टार्ट करते हैं पandez रहे हम फिर इन चेयन बनाइंगे माले हम सबसे पहले इसमें बनाएंगे, एक और यह हमारे चेन वला होगे है, दो होगे, अब हम नेक्स्ट में जो है हमारी चेन, यहाँ पर यहाँ पर भी हम, यहाँ पर भी दो डबल क्रोशिय बनाएंगे, एक, दो, फिर वहीं पर बनाएंगे, हम सब में एक एक, इसको हम पीछे की साइड में रखेंगे, ताकि हमारा दागा अंदर हो जाए, एक, दो, दो हमको डबल क्रोशिय बनाने हैं, एक, और एक, दो, फिर नेक्स्ट यहाँ के अंदर बनाएंगे, एक, एक, दो, फिर नेक्स्ट यहाँ में बनाएंगे, इसी तरह हम एक भी चेन छोड़ेंगे नहीं, सब में हम दो दो डबल क्रोशिय बनाएंगे, यह दिखिए, इस तरह हम सब में, जितनी हमारी चेन हैं यहाँ पर, हम यह दिखिएगा, सब में दो दो डबल क्रोशिय ब कितना सुन्दर लग रहा है कि अभी हम पूरा सरकल बना लें पता है निलाजा केड़े बले बंद हो जाने देखिए लास्ट में हम आए यहां भी हमने दो प्रांट पोस दाले उसके बाद एक दो चेन डालेंगे और यहां पर जो मैंने थार्ड बनाया था यहां पर इसके किया संदेटी आर निलांगे और तावा यहां आखिए तो इनको टेखिए देखिए अब ही मारा पूरा सरकल पादिए द्यार हो गया है तो टबल क्रोशें तो फ्रेंट पोस्ट ते डाले कि ढाले एसी तरह हमने एनको पूरा कर लिया है जाए अब यहां पर थो यहां पर बापस कि मिट्प में लिगांगे यहां पे वापस यह जो मारा फ्रंट पोस्ट का है के फ्रुन पोस्ट का हमारा ऐसे ही चले ऐगा कि इसको थोड़ा लंबा खिंचेंगी ऑफ एक तो एक चेहन करेंगे उसके बाद नेक्स्ट में भी इसी तना हम हम फ्रंट बोस्ट बनाएंगे ईए यह हमारे इसी तरह प्रण पो चलेगा फिर एक दो चैनर बनाएंगे फिर यह जो हमारा तेन है इसको हम यहाँ पांछ बनाएंगे एक हिविस्ट बाले में दो डालेंगे है ए ERIC लालेंगे 3 है और लास्त वाले में फिर हम डूरा है एक और यह दो यह हमारे पांच हो गए पिर हम दो यह जो दो की चेन है यह एसे ही हमारी चलेगी फिर हम दागा आगे करके एक फ्रॉंट पोस्ट बनाएंगे यह दिखिए एक फरン पोस्ट जाते हैं फिर एक चेन डालेंगे उसके बाद न てज फीर से हम ऐसे लिए फिर एक चेन डालें उसके बाद दो देवाद ऑर यहां हम तीन है तीन का हम यह दिखिए पांच बनाएंगे एक, दो, पहले फर्स्ट में हमने दो डाले, दूसरे वाले में एक डाला तीन हो गए, और तीसरे वाले में दो डालेंगे, एक चार, और यह दूसरा उसी में डाल दिया तो पांच हो गए, यह दिखिए, तो दो चेन डालेंगे, फ कि आपको फ्रंट कोस्ट में धागा थोड़ा सा खींच के रखना है यह दिखिए इसे खींचेंगे नहीं तो यहां से थोड़ा छोटा हो जाएगा यह दिखिए इसी तरह हम अपना यह सरकल पूर हमने दिखिए तीन का पांच बना है फिर साथ नौ फिर ग्यारा इस तरह बन कि तीन चार पांच छेजी लाइन हमने डाली हैं इंक दीखिए और यहां परह पर हमारे एक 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 दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस जारा बारा तेरा सब में हमने तेरा तेरा बनाए है एक इदर से बढ़ाया और एक प्रांट पोस्त दाला था तो दिखिए चलिए अभी हम यहां पे इसको दिखिए यहां पे हम यग है हम यहां पे इसको जो करेंगे यहां पे हमनें बनाया यहां से आंगे जरी चार रही है अभी हमने चेंड से स्टाड किया अभी यहां से भी हम इसको एक चेंड और करेंगे और यहां आज क् dingen ताइब कार, कर देंगे हैं कि हमने धागा काट दिया कि इसको धागी को अच्छे से हम अंदर की साइट कर देंगे यहां से भी हम इसको धागे को कारते हैं और अब हम फिर से गोल्डन कलर लगाएंगे जिर्खे भी हम यहां से हम अपने दबल क्रोशय स्टार्ट का नेक्स्ट कलर गोल्डन कलर हमने लगाया है यह लगाके अब हम यहां से स्टार्ट करें अब यहां एक दो दो चेन बनाएंगे और हर एक एक चेन में हम हम हाफ डबल क्रोशय दा लेंगे एक एक भी छोड़ना नहीं है यहां अगर आपको टाइट लगे तो आप एक चेन भी बना सकते हैं सब में एक एक चेन में हम देखिए एक डबल क्रोशया हाफ डबल क्रोशया बनाएंगे आप चाहें तो डबल क्रोशया भी बना सकते हैं चाहें तो हाफ डबल क्रोशया भी बना सकते हैं इस तरह हम सब में एक एक डबल क्रोशया हाफ डबल क्रोशया बना के आपको दिखाते हैं अब हम सब में एक एक हाफ डबल क्रोशया बना लिया है दिखिए यहां से वारा सरकल कंप्लीट हो गया है यहां पे अभी हम सब में हमने एक एक डबल क्रोशया डाला है सब में एक एक डबल क्रोशया में एक डबल क्रोशया में एक डबल क्रोशया डाला लेकिन जहां हमने यह दो चैन की थी वहां पे हमने दो डालें फिर एक पोस्ट में फिर दो फिर एक फिर दो इसमें हमने जहां हमने दो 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 की थी वहां हमने दो-दो डबल हाफ क्रोशे डालें सब में देखिए अभी हमारा हम लास्ट में आ गए अभी दो डबल क्रोशे डालेंगे और यहां पर भी हम इसे जोइन करते हैं जो अब चाहें तो इतना भी रख सकते हैं बड़ी सुंदर लगता है यह बारीक सी अगर आप चाहें तो हम आगे बताते हैं देखिए यह हमने अभी एक दो तीन चार तीन अपने चार चेंड की उसके बाद दो बार हमने क्रोशे को प एक दो और यह तीन तीन वार हमने क्रोश्य को निकाला है यह देखिए हमने चार चेंड की फिर दो बार लपेटा अब हम एक दो तीन चेंड करेंगे और इसके अंदर यह दिखिए यह हमारे गैप आया है इसमें हम 11 डवल क्रोश्य दा लेंगे एक दो पीन चार पाँच छे सार आट 9 10 11 11 एक हमारा चेन से होगी हमने यह डिजाइन आपको सेम अपने खालपोस में भी बना के दिखाया है अब हम देखिए यहां चेन डाली थी अब हम यहां नेक्स वाली चेन पर इसको यहां एक छोड़के अगले वाली यहां पर हमने डाला एक छोड़के अगले वाली हम जो चमारी चेन है उसके उपर हम इसको यह देखिए ऐसे जोड़ायगे जोईंट कर देंगे पिर हम 1234, 4, िसके बार, दबल धाटले पेटा, और इसके अंदर हमने फिर एक दबल करशा ड़ाले जालेंगे, वापस रुशी के अंदर हम 11 बार डबल क्रोशे डालेंगे देखिए एक हमारा 11 यह हो गया और बार नी हमारी चेन हो गई एक दो तीन चार पांच छे सब्सक्राइब सब्सक्राइब आठ नो जस ग्यारा और बार महां हम इसमें इसमें भी बना लेंगें अब तीन हमाने इसमें अग्यारा बना देखिए इस त्रह यह हमारा जो है डबल क्रूशे इसे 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 इए पहले थाल पोस्ट हमने बनाए था और रेड कलर से यह डिजाइन हमने बनाया था अब दिखिए अब हम इसको यहां में दाले यह एक चेन छोड़ेंगे अगली चेन में हम इसको ज्वाइन करतेंगे अब इस तरह भी कर सकते हैं और धागा लेकर भी कर सकते हैं फिर हम एक दो तीन चार फिर दो बार लपेटेंगे एक दो और यह तीन तीन बार हमने इसको निकाला एक दो तीन अब हम वापर इसमें ग्यारा बार डालेंगे एक एक हमारा चेन होके चेन बनाते हम लेकर बारा हो लेंगे एक दो तीन चार पांच छेन चार पांच छेन चार आट है कि नौँ है कि दर्स है कि ग्यार इसके ग्यारा मर बना है अब आदमें बार हम यहां इसके साथ अब कि में कि एक चोल के उसके साथ अगली वाली में हम बना लेंगे आधि हमारे इसे 12 बन गए है इसी तहां पूरा सरकल बनाएगे है अब हम आगे करें दिखी अभी लास्ट में आ गए हैं अब लास्ट में हमने सब जगा एक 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 चेन छोड़ी थी अब हमारे पास दो चेन बची हैं तो अभी हम क्या करेंगे इसको यह दिखी यहां से एक वार और बनाएंगे दो चेन हैं हमारे पास दिखी एक दो तीन और यह चार दो बार इसको गुमाएंगे और यहीं पर वापस निकालेंगे एक दो और तीन इसमें फिर एक दो तीन और यहां पर भी हम एक, दो, तिन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ग्यारा हमने डाल लिये हैं दबल क्रोशें अमने पहले बताया था यहीं डिजाइन हम पहले आपको ठाल पोस में दिखा जूके है, खली हमने उस से ठाल पोस में पीछे से जॉइंत करना नहीं बताया था. इसी तरह हमने जृले टाइप का बनाया था, तो देखिए हमने यहां पर डो चे, थें हमारी एक और दो बची हैं. तो अभी हम यहाँ पे यहीं के साथ स्किप्ट करेंगे यह देख़ें यह हमारा यहाँ पे भी हम श्लिप्सिच से जोइन करेंगे हमने इसको जोइन किया, यह देखें यह हमारा पूरा सरकल बन गया है अब हम इनको जोइन करना है तो इसी ठाय जाले टाइप मी छोड़ सकते हैं कि ये ठाय जाले लग रही है अगर चाहे तो इसे हम बता रहे हैं वैसी भी आप बना सकते हैं इसे अभी हम यहाँ पे चेन में हमने एक क्इप स्किप डाला अब हम एक दो और तीन तीन डालेंगे इसको आगे करेंगे और यह जो वाला हमारा है इसमें हम अभी एक slip stitch बना देंगे यह दिखी यहां तो इसे दिखी एक दो और तीन इसको आगे करेंगे और यह जो हमारी हमने सब में chain बनाई है chain में हम slip stitch से इसको जोइन करते जाएंगे एक दो तीन फिर इसको आगे करेंगे और स्लिप सींदे इसको पीछे से हम इसको जुए न करेंगे कि इ Examples के लिए तो कि ऐसी इस तरह से इस तरह से जिए जो हमारी को साँ बने हूए हैं यह स्तना से ङदेब हम यह दो बना है इस तरह जोएंट होते जाएं ते फिर से दिखिए फिर हम करें एक दो और ती तीन डालेंगे बहूत नें बिला चैनंद भी नहीं दालना है कि इसको आगए करेंगे और यहां खर आगे है और 'll be एक चैयंगे में हने डाली है, इस तरह पूराisons कर बना लें को माचो방 दिखें में यह चारों तरब से बना लिए यह दिखें इस तरह से इस तरह से यह तरह से हमारी चायरों तरफ प्र सब्रेंद दे अब हम लास्ट में पुंच गये हैं यह लास्ट में हमने यहां पर डाला और यह बारा जो है जहां से हमने स्टार्ट किया था वहीं से हम इसको स्लिप से जोईं कर देंगे यहां एक और दो चैन बनाएंगे और यहां से धागा काट देंगे इसकी ध्यान रखिएगा कि कोई छूटना ने चाहिए बीच में अगर आपका कोई छूट गया तो फिर वापस से उसको अंदर करेंगे अब हम इसको यह दिखिए अब हम इनको सेटिंग करेंगे इस तरह हम सबको एक दूसरे के उपर लगा के ऐसे सैटिंग कर देंगे सबको हमने चेंड से जोड़ दिया है कि इस तरह भी हम इनकी की सैटिंग कर देंगे एक वार आपको सैटिंग करनी पड़ेगी फिर तो यह अपने आप बैठ भी जाते हैं इस तरह चारों तरह से हम इनकी सैटिंग कर देंगे आप प्लीज जुरूर शेयर कीजिए सब्सक्राइब करिए अगर आशा है आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा अगर नहीं किया है तो प्लीज जूरूर कर दीजिए और शेयर कीजिए अपने प्रेंड्स के साथ ताकि वो भी वीडियो देख सके और कॉमेंट कीजिए कि आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगे ताकि हमको भी हॉंसल आए कि नई ने वीडियो हम डालते रहें इस तरह ये हमारा चार तरफ से नीचे चला जाएगा और ये जो हमने डवल क्रोशे डाले हैं वो जो है हमारे सब ऊपर की तरफ आजाएंगे इस तरह थोड़ा सा इसको सेटिंग में टाइम लगता है क्योंकि थोड़े से हाथ लगने से आगे बनाने से थोड़े से वो होने में में इसमारा साधा सीधा हो गया है इसी तरह एड़ें या अच्छे से 4 तरफ से सET कर देंगे और सेटो जएंगे इसoug नहीं हिलेंगे इस बात का ध्यान अखना की ये जो chain है वो chain को हमको नीचे की साइड में करना है अगर आप थोड़ा tight और करना चाहते हैं तो हमने 3 chain डाल ली है तो आप तेन की जगह 2 chain भी डाल सकते हैं तो थोड़ा सा और काईटों के ये जो हमारे दिख रहे हैं कि यह थोड़ा सा और नजदीक नजदीक हो जाएंगे इस तरह हमारा आप इसको कोई भी कलर में बना सकते हैं दो कलर में एक कलर में यह दिखी हमारा अब यह पूरा हो गया है यह एक कंप्लिट अभी हम इसके अंदर चेन डालेंगे और यहां पर बॉर्डल करेंगे और बथाते हैं बथा यह दिखी हमने घ्रीन कोलर वापस लगा लिया है सब्सक्राइब आप यहां पर एक एक चेन में एक एक स्लिपस्टीच डालेंगे। आप चाहें बपना लगा सकते हैं। यह बाद में भी बना दें। मैंने एक एक स्लिपस्टीच बनाएंगे। उसस्ट ध्यान रखें कि यह जो हमारी चेन होगी। अगर आपको लगते है खीच रही है तो आपे जगह यहां दो भी स्राइब आ सकते हैं उसके बात फिर से स्राइबेंे टोब यहां पिर हम इन андे कैट ुब नहिए जाए समतलिरों में एकर स्थ आब यूगर बना देखे डोगिती है कि इसी तरह हूं की इसी तरह आप बाहों पे भी बढा लेंगे अब बना लिए इन को चेन्ट नाल की यहाँ से अंगे करेंगे यह देखिए यह हमने अब चैन डाल दी है ऑव हम यहां पर इनके बैट बनाई है यहां पर थोड़ा सा टाइक करके यहां हम गांत लगा देंगे जैसे बनाते हैं हाव गांत बदाद की संदोसिये जैसे हम देखिए हमारे कॉंद देखिए बिजान तेयार हो गई है पी चौने तरफ से छोड़ा से लगे आप इसको अठीड कर लिजएगा क्योंकि शुरू में एक डो बार होता है बात में सट हो जातेज में छ्रवीं एक डोल दकाटी है पिछे से से भी हमने डिर देखत्ट हो गई है वह हूग ऊ requ Shamali यही दो-चार बार में हम दबा के रखेंगे तो यह सेट हो जाएंगे इसलिए दिखिए कि हमारी डेस्ट तैयार हो गई है यहां से हम इसलिए आशा है आपको पसंद आई होगी शेयर कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए फ्रेंज के साथ और मारी वीडियो को कमेंट जबूद दीजिए तैक्स पर वाचिए